हेलो, इस वीडियो में आज हम सीखेंगे view टैब के बारे में। तो view टैब में सबसे पहला जो ग्रुप आता है वो है workbook views. तो workbook views, इसमें workbook के कई फॉर्मेट होते हैं। जैसे यहाँ पे सबसे पहला दिया गया है normal View, इसके बाद है Page Break View, उसके बाद है Page Layout View, इसके बाद है Custom View. तो इनको हम इस वीडियो में करेंगे। तो सबसे पहले हम करेंगे Normal views. तो Normal View ये क्या होता है? Normal View जो होता है ये डिफ़ॉल्ट View होता है। डिफ़ॉल्ट View का मतलब ये होता है जब भी हम ये excel ओपन करते हैं तो सबसे पहले हमें ये ऐसा दिखाई देता है। तो ये जो फॉर्मेट है यहाँ पे हमने Normal View ये बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे सिलेक्ट है, Normal View है। तो एक्चुअल में हम Normal View में ही काम करते हैं और बाकी की सेटिंग हम बाद में करते हैं। इसके बाद जो सेकंड View है वो है Page Break View. तो ये जो Page Break View होता है ये हमें कैसा दिखाई देता है, जैसे ये देखो हमने यहाँ से लेके ये देखो ये डेटा लिखा हुआ है, यहाँ से लेके ये 59 तक यहाँ पे डेटा लिखा हुआ है। तो जितने एरिया पे हमने काम किया होता है ये उतने एरिया को बताता है और साथ में और साथ में ये ये बताता है कि हमारे कितने पेजेस है। तो ये पेज को वाटर मार्क के साथ बताता है कि आपका ये फर्स्ट पेज है, इसके बाद ये सेकंड पेज है, इसके बाद ये थर्ड पेज है। इस हिसाब से ये हमें शो करवाता है। तो ये देखो जब हम यहाँ पे Page Break Preview पे क्लिक करेंगे तो हमें ये ऐसा दिखाई देगा। तो ये देखो जितने एरिया पे हमने काम किया था, जितने एरिया पे हमने डेटा लिखा था उतने तक ये बता रहा है। इसके बाद ये देखो पेज वन, ये पेज टू, तो ये वाटर मार्क साथ में आ रहा है लगा हुआ है। जैसे ये देखो पेज वन का वाटर मार्क आ गया, इसके बाद पेज टू इसका वाटर मार्क आ गया। इसके बाद ये जो बाउंड्री है ये इतनी है। अगर हम ये चाहते हैं कि इसकी बाउंड्री को बढ़ाया जाए तो हम क्या करेंगे, ये देखो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे यहाँ पे, इसके बाद इसको नीचे ड्रैग करेंगे। ये देखो नीचे ड्रैग किया तो इसकी बाउंड्री हम बढ़ा भी सकते हैं। ये अगर कम करनी है तो कम भी कर सकते हैं। यहाँ पे बाउंड्री पे क्लिक करेंगे और इसको यहाँ पे छोड़ देंगे। ये देखो कम हो रही है। तो ये जो View है इसको बोला जाता है Page Break View. इसके बाद जो अगला View है वो है Page Layout View. तो Page Layout View इसका काम क्या होता है, Page Layout View में हम हेडर एंड फुटर को सेट कर सकते हैं। Page Layout View यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो हमारे पास यहाँ पे दो पेजेस है, ये दो पेजेस में आ गया और साथ में यहाँ पे लिखा हुआ है हेडर। इसके बाद यहाँ पे अगर हम ऐड हेडर यहाँ पे कुछ लिखना चाहते हैं तो ये लिख सकते हैं। इसके बाद ये देखो नीचे स्क्रॉल करेंगे तो इस पेज के यहाँ पे बॉटम में ये देखो यहाँ पे ऐड फुटर। अगर हम पेज के लास्ट में फुटर लिखना चाहते हैं तो यहाँ पे हम फुटर लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पे हम हेडर में कुछ लिखते हैं, जैसे यहाँ पे लिखते हैं मार्क्स, ये मार्क्स लिखा। अगर इसको हम बड़ा करना चाहते हैं तो ये देखो होम पे जाएंगे और इसका साइज़ यहाँ से बढ़ा देंगे। ये ट्वेंटी, ये ट्वेंटी साइज़ आ गया। इसके बाद बोल्ड कर दिया तो ये मार्क्स आ गया। अगर इस सेल में कुछ लिखना चाहते हैं तो इसमें भी लिख सकते हैं, इसमें लिखना चाहते हैं तो इसमें भी लिख सकते हैं। इसके बाद फुटर में कुछ लिखना चाहते हैं, ये देखो यहाँ भी दूसरे पेज में भी यहाँ पे मार्क्स आ गया। इसके बाद फुटर में कुछ लिखना चाहते हैं तो यहाँ पे कुछ लिख सकते हैं। जैसे ये फुटर में हमने सिग्नेचर लिखा, लिखने के बाद इसका साइज़ बढ़ाना है तो यहाँ से हम साइज़ इसका बढ़ाएंगे। ये देखो ट्वेंटी ये साइज़ हमने रखा। इसके बाद इसको भी बोल्ड किया। इसके बाद यहाँ पे ब्लैंक एरिया पे हम क्लिक करेंगे तो ये देखो पेज वन, तो ये पेज टू है, इसमें भी यहाँ पे नीचे फुटर में ये सिग्नेचर आ गया। तो इस तरह से Page Layout View में हम हेडर सेट कर सकते हैं और फुटर भी यहाँ पे सेट कर सकते हैं। इसके बाद इसका preview देखना चाहते हैं तो यहाँ पे फाइल पे जाएंगे और यहाँ पे प्रिंट पे जाएंगे। ये देखो प्रिंट पे गए, प्रिंट पे जाने के बाद यहाँ पे ये देखो ये हेडर में हमें मार्क्स ये दिखाई दे रहा है और ये जो फुटर है यहाँ पे हमें ये सिग्नेचर दिखाई दे रहा है। इसके बाद सेकंड पेज देखेंगे, वहाँ भी लिखा होगा। ये देखो सेकंड पेज है, ये यहाँ भी यही लिखा हुआ है मार्क्स हेडर में और सिग्नेचर ये फुटर में लिखा हुआ है। तो इस तरह से ये यहाँ पे दिखाई देगा। इसके बाद बैक यहाँ पे करते हैं। इसके बाद अगला जो View है वो है custom view. तो इसका काम क्या होता है, कभी-कभी हम यहाँ पे डेटा को मॉडिफाई करते हैं। जैसे सपोज करो यहाँ पे फर्स्ट पेज पे दो कॉलम है, हम चाहते हैं कि ये सेकंड पेज पे ये जो मैथ्स वाला कॉलम है ये भी यहाँ पे आ जाए और इस सेटिंग को हम सेव कर लें। तो हम क्या करेंगे, custom view में उसको सेव कर देंगे। तो इसको करके देखते हैं। ये देखो यहाँ पे इसका मार्जिन कम किया हमने, ये कम करने के बाद ये जो कॉलम है मैथ्स वाला यहाँ पे आ जाएगा और ये साइंस वाला कॉलम यहाँ पे पेज नंबर सेकंड पे रह जाएगा। हम ये चाहते हैं कि ये जो हमने सेटिंग की ये सेटिंग custom view में सेव होके आ जाए। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे custom view यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये custom view डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद यहाँ पे ये टैब बने हुए हैं, यहाँ पे दिया हुआ है ऐड, यहाँ पे क्लिक करेंगे। ऐड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आ जाएगा नेम कि किस नेम से ये सेव करना है। तो यहाँ पे हम नेम कुछ भी दे देंगे, जैसे यहाँ पे ए एस डी ये नाम हमने यहाँ पे दिया। देने के बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये जो हमने सेटिंग यहाँ पे की हुई है, इसका मार्जिन कम या ज़्यादा किया हुआ है कॉलम का, कॉलम को यहाँ पे ले आए हैं। तो इसको हम दोबारा से देखना चाहते हैं तो हम यहाँ पे custom view पे इसको दोबारा देख सकते हैं। ये देखो इसको normal यहाँ पे करके देखते हैं, ये देखो normal पे यहाँ पे आ गया।
अगर हम ये देखना चाहते हैं कि जो सेटिंग हमने करके रखी हुई है वो कहाँ पे है, तो हम यहाँ पे सीधा custom view पे जाएंगे। ये custom view पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे जिस नाम से हमने ये सेव किया हुआ है वो यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो ए एस डी, ये तो यहाँ पे क्लिक किया तो यहाँ पे सबसे ऊपर जो टैब है वो है शो, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो सेटिंग हमने की हुई है वही यहाँ पे आ जाएगी और उसका हम प्रिंट भी ले सकते हैं। ये देखो शो पे क्लिक किया तो शो पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये सेटिंग हमने यहाँ पे की थी और इसको सेव करके रखा हुआ है। तो इस तरह से हम यहाँ पे custom view का यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने normal view, page break view, page layout view, custom view के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।